गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पाठ बारह दशम त्वम असि पाठ की बैक एक्सरसाइज कर रहे हैं। बैक एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले हम लोग इसका पहले का जो आपको मैंने आपको वीडियो दिखाया था उसी पाठ को हम दोहरा लेते हैं। एक बार दस लड़के नदी में स्नान के लिए गए। उन सभी ने नदी के जल में बहुत समय तक स्नान किया। जब वह तैरकर पार गए तो उनके नेता ने पूछा, क्या सभी लड़कों ने नदी पार कर ली है? तब कोई लड़का गिनने लगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। उसने स्वयं को नहीं गिना। तब उसने कहा, नौ ही हैं, दसवां नहीं है। दूसरे लड़कों ने भी पुनः अन्य लड़कों को ही गिना, तब भी नौ ही थे। अतः उन्होंने निश्चय किया कि दसवां लड़का नदी में डूब गया है। वे सब दुखी हो गए और चुपचाप खड़े रहे। तब कोई यात्री वहां आया। उसने उन लड़कों को दुखी देखकर पूछा, लड़कों किस कारण से दुखी हो? तो लड़कों के नेता ने कहा, हम दस लड़के नदी में नहाने के लिए आए थे, अब नौ ही हैं, एक नदी में डूब गया है। राहगीर ने उन्हें गिना, वह दस लड़के ही थे। उसने नेता को आदेश दिया कि तुम लड़कों को गिनो। उसने पुनः नौ लड़के ही गिने। जब यात्री बोला कि दसवें तुम हो, इस प्रकार वे सभी खुश होकर अपने अपने घर चले गए। अब आज इसी पाठ की हम लोग बैक एक्सरसाइज कर रहे हैं। देखिए, पहला जो प्रश्न है वो नहीं आता है, लेकिन हम उच्चारण कर लेते हैं। एकः एकः एकम, दौ द्वे द्वे, त्रय तिस्त्र त्रीणि। अब ये ध्यान रखिए आप, जो एक एका एकम है ये पुल्लिंग में है, स्त्रीलिंग में है और नपुंसकलिंग में। कि एक को पुल्लिंग में क्या बोला जाता है, स्त्रीलिंग में क्या बोला जाता है और नपुंसकलिंग में क्या बोला जाता है। जैसे त्रय है, तिस्त्रय त्रीणि, चत्वार चतस्त्र चत्वारि, पंच पंच पंच, षट षट षटः, सप्त सप्त सप्त, अष्ट अष्ट अष्ट, नव नव नव, दश दश दश। अब देखिए, सेकंड जो हमारा प्रश्न आ जाता है वो है प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, प्रश्नों के उत्तर लिखें। पहला है कति बालका स्नानाय अगच्छन्, कितने लड़के नहाने के लिए गए? कितने लड़के गए थे? दस गए थे, तो हम कति की जगह लिख देंगे दस बालकः स्नानाय अगच्छन्। सेकंड है ते स्नानाय कुत्र अगच्छन्, वह वे सभी नहाने के लिए कहाँ गए? तो यहाँ आ जाएगा ते स्नानाय नदीम अगच्छन्। थर्ड है ते कम निश्चयम अकुर्वन्, उन्होंने क्या निश्चय किया? ते निश्चयम अकुर्वन, ये कम नहीं लिखेंगे और फिर उसके बाद डैश करके लिखेंगे यता दशम नद्या निमग्नः, कि दसवां नदी में डूब गया है। चौथा है मार्गे क अगत आगच्छत, रास्ते में कौन आया? तो एक मुसाफिर आया था ना, तो हम लिखेंगे मार्गे एका पथिका आगच्छत, रास्ते में एक मुसाफिर आया। नेक्स्ट है हमारा, देखिए यहाँ लिखेंगे पथिका किम अवदत, यात्री ने क्या कहा? तो यहाँ लिखेंगे पथिका अवदत दशम त्वम असि, दसवें तुम हो। थर्ड आ जाता है हमारा शुद्ध कथानाम समक्षः सही इति अशुद्ध कथानाम गलत कुरुत। शुद्ध कथनों के सामने सही और अशुद्ध कथनों के सामने गलत का चिन्ह लगाना है। पहला है हमारा दशा बालका स्नानाय अगच्छन, दस बालक नहाने के लिए गए तो गए थे तो सही आ जाएगा। सर्वे वाटिकायाम अभ्रमण, सभी बगीचे में घूमे तो गलत है, तो वे तो नहाने के लिए नदी पर गए थे ना, तो गलत आ जाएगा। थर्ड है ते वस्तुतः नौ बालकाः एवं आसन, वे वास्तव में नौ बालक ही थे बल्कि दस थे ना, तो ये भी गलत है। फोर्थ है बालका स्वयं न अगण्यत, बालक ने स्वयं को नहीं गिना, सही है। नेक्स्ट है एक बालका नदिया मग्न, एक बालक नदी में डूब गया, नहीं गलत है। ते सुखिता तूष्णीम अतिष्ठन, वे सुख से चुपचाप बैठ गए बल्कि दुखी हो गए थे ना, तो ये भी वाक्य गलत है। नेक्स्ट है को अपि पति का न आगच्छत, कोई भी राहगीर वहां नहीं आया, तो गलत है, वहां आया था। नायका अवदत दशम त्वम असि, नायक नेता ने कहा दसवें तुम हो, तो ये वाक्य सही है। फिर ते सर्वे पृष्ठा, देखिए राहगीर यहाँ पे क्या आ जाएगा, नायक आदेश था दसवें तुम गिनो, तो उसने उसने पति ने क्या कहा था, तो ये वाक्य भी हमारा गलत है। यहाँ पे गलती से सही का है लेकिन ये वाक्य भी हमारा गलत है। क्यों? क्योंकि किसने कहा था कि दसवें तुम, पथिक अवदत, यहाँ पर है नायक अवदत, नेता ने कहा दसवें तुम हो, तो ये वाक्य भी हमारा गलत है। नेक्स्ट है ते सर्वे पृष्ठा भूत्वा गृहम अगच्छन, वे सभी खुश होकर वापस घर के चले गए, तो ये वाक्य हमारा सही है। फोर्थ है हमारा मंजूषा शब्दाना चित्वा रिक्त स्थानी पूर्यता, मंजूषा से शब्दों को चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। पहला है हमारा गणित्वा, श्रुत्वा, दृष्ट्वा, कृत्वा, गृहीत्वा, तितर्वा। पहला है ते बालकाः नद्या तितर्वा नद्या उत्तीर्ण, वे सभी बालक तैरकर नदी पार गए। नेक्स्ट है पथिका बालकान दुखितान दृष्ट्वा अपृच्छत, राहगीर ने बालकों को दुखी देखकर पूछा। नेक्स्ट है पुस्तकानि गृहीत्वा विद्यालयं गच्छा, पुस्तकें लेकर विद्यालय जाओ।
फोर्थ है पथिक से वचनम श्रुत्वा सर्वे प्रमुदिता गृहम् अगच्छन्। पथिक के राहगीर के वाक्य सुनकर सभी खुश होकर घर को चले गए। पथिका बालकन गणित्वा अकथयत दशम त्वम असि। राहगीर ने बालकों की गिनती की और कहा दसवें तुम हो। नेक्स्ट है मोहना कार्य कृत्वा गृहं गच्छति। मोहन कार्य करके घर जाता है। नेक्स्ट हमारा आ जाता है, देखिए यहाँ पे चित्र को देखकर हमें संख्या लिखनी है। तो यहाँ अष्ट और अष्टो दोनों आ सकता है। कंदुकानी आठ गेंद है ना। तिस्त्र चटकहा तीन चिड़ियाएं, एकम पुस्तकम एक पुस्तक, दौ मयूरो दो मोर, द्वे बालिके दो बालिकाएं, षट तालः छह ताले, पंच कपोतः पांच कबूतर, दस पत्राणि दस पत्ते। अब देखिए अतिरिक्त अभ्यास कार्य कर लेते हैं। बहुविकल्पीय प्रश्न, अधोलिखितेषु विकल्पेषु उचितम उत्तरम चित्वा लिखत। निम्नलिखित विकल्पों में से उचित उत्तर चुनकर लिखना है। कतमो नद्या मग्न, कितने नदी में डूब गए थे। कतमो कितने नदी मग्ना, कौन कितने नदी में डूब गए थे। तो यहाँ जाएगा दसवां, दसवां कह रहे थे ना कि दसवां नदी में डूब गया है। नेक्स्ट है क तान अगणयत, किसने गिनती की? तो पथिका राहगीर ने। ताने इत्यत्र का विभक्ति, तान कौन सी विभक्ति है हमारी? द्वितीया विभक्ति। असी इत्यत्र को लकारा, असी कौन सा लकार है? लट लकार हो, तो यह आ जाएगा हमारा ल, ये लट लकार। फिर है अब एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी बच्चों, जो थर्ड प्रश्न मैंने आपको कराया इसमें आपको जो ज वाला है उसमें सही है, जबकि ये वाक्य हमारा गलत है, इसको चेक कर लीजिए। और एक बात और, जब वेडनेसडे होगा हो सकता है मैं आपका लेसन इलेवन की बैक एक्सरसाइज का टेस्ट लूँ, तो उसको आप तैयार कर लें। Okay student, thank you.